Ramiz Raja और BCCI, यानी कि BCCI और पीसीबी, ये दोनों आमने सामने हैं कब से? जब से BCCI की नाइंटी फर्स्ट एजीएम हुई है अक्टूबर में, और वहां से जैसे ही जय शाह ने आकर बयान दिया उसके बाद कि भैया एशिया कप जो है वो किसी न्यूट्रल वेन्यू पर होगा और भारत पाकिस्तान में नहीं जाएगा, किसी न्यूट्रल वेन्यू पर मुकाबला होगा। उसके बाद से ही ramiz raja जो हैं वो अटैकिंग मोड में आ गए हैं। वैसे तो थोड़ा डिफेंसिव बल्लेबाज थे, लेकिन आजकल अटैकिंग मोड में हैं और लगातार हमले कर रहे हैं। लेकिन क्या उनकी बात में थोड़े हाथी के दांत वाली बात है कि दिखाने के और खाने के और, ये तो फैसला आप कीजिए। लेकिन उन्होंने एक बार फिर से एक्चुअली कर क्या रहे हैं वो कि थोड़ा थोड़ा दिन में मीडिया के पास जाके एक एक बयान, एक एक बयान, तेरे जीरो जीरो सवाल मेरे दो दो बयान, तो वो इस तरीके की हरकतें कर रहे हैं। और चाहे कभी पाकिस्तानी मीडिया के थ्रू, तो कभी इंटरनेशनल मीडिया के थ्रू। और अभी उन्होंने स्काई स्पोर्ट्स पर माइकल एथरटन, जो कि इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं और इंग्लैंड की टीम अभी पाकिस्तान में है cricket खेलती हुई, तो वहां पर उन्होंने बयान दिया है और उन्होंने कहा है कि देखिए ऐसा है कि अगर BCCI ने जोर जबरदस्ती की और यहां पर एशिया कप नहीं हुआ तो पाकिस्तान पीछे हट जाएगा एशिया कप से और वो अपने में एशिया कप करवा ले। और दूसरी बात उन्होंने कही कि देखिए ऐसा है कि अगर भारत को नहीं आना तो ना आए, लेकिन एशिया कप पाकिस्तान में होना चाहिए। दूसरी बात। नंबर तीन बात उन्होंने क्या कही, आईसीसी ने कहा कि अगर आपने वर्ल्ड कप में नहीं जाएंगे तो इसके रैमिफिकेशंस आपको भुगतने होंगे, इसका आपको खमियाजा भुगतना होगा। तो उन्होंने कहा क्यों भैया, ऐसा क्या है कि जब हमारा भी तो सरकार है, हमारी भी तो सरकार हमारे खिलाड़ियों की सुरक्षा को लेकर मना कर सकती है, तो हम भी नहीं जाएंगे। तो इसका कोई जवाब नहीं है आईसीसी के पास। और इसका क्या जवाब देगी BCCI, ये भी देखना होगा। क्या वाकई ये पाकिस्तान की गीदड़ भभकी है या फिर उन्होंने वाकई ये मन बना लिया है कि पाकिस्तान अब भारत से नहीं खेलेगा। और इसी पर बयान देते हुए ramiz raja साहब ने कहा है कि देखिए ऐसा है कि आप ये जानते हैं कि भारत जो है वो बहुत बड़ा मार्केट है, सबसे बड़ा मार्केट है, अस्सी फीसद रेवेन्यू cricket का भारत से आता है। सही बात है, ramiz raja कहते हैं, लेकिन मैं आपको एक चीज बता दूं कि हमें यह भी पता है और हमारे पास भी डेटा है, हमारे पास भी आंकड़े हैं कि भारत में ही भारत के बाद जो दूसरी सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली टीम है और जिसको लोग सबसे ज्यादा देखना चाहते हैं वो पाकिस्तान की टीम है। और वैसे ये डेटा जो ramiz raja साहब कह रहे हैं ना, ये मेरे दर्शकों आप लोगों से ही आता है, क्योंकि आप लोग शोएब अख्तर को देखते हैं, आप पाकिस्तान के मीडिया चैनल्स को देखते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। जो चीज पसंद हो मेरे दोस्त वो आप देखिए। तो वो उसी बिना पर वो चीजें कह रहे हैं कि जो भी उनके पास भी डेटा है। तो ये उन्होंने कहा है कि pakistan cricket जो है वो BCCI के बगैर इतने वर्ष सरवाइव कर चुका है और आगे भी सरवाइव कर लेगा, उन्हें भारत की जरूरत नहीं है, ये वो दिखा चुके हैं। और अगर BCCI ने जोर लगाया, यानी कि जोर या जोर जबरदस्ती जो की, तो फिर पाकिस्तान नहीं आएगा, रूठ जाएगा, मुंह बना लेगा। और ये गीदड़ भपकी है कि सच्ची बात, इसका फैसला आप कीजिए, क्योंकि आप देख रहे हैं sports chat, यहां पर आपकी राय सबसे ऊपर। मैं हूं shashank singh, नमस्कार। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मेरे दोस्त, और जय माता दी बोलिए। नमस्कार, बाय बाय, टाटा।